नमस्कार दोस्तों, आ गया हूँ नए एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एक रस्सी के माध्यम से कोई ट्रिक अप्लाई करके ज़रूरत के समय पर सही उपाय से यूज कर सकते हैं। दोस्तों हिंदुस्तान का पहला यूट्यूब चैनल है जो कि रस्सी के माध्यम से कोई इंटरेस्टिंग ट्रिक अप्लाई करके मजबूत गांठें हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको दिखाएंगे, मज़ा आ जाएगा। चलो शुरू करते हैं।
रोप लाइन या रस्सी को जानने से पहले इसका इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जान लेते हैं।
व्यवहारिक जीवन में रस्सी को हम नॉट, हिच या बैंड के रूप में व्यवहार करते हैं। अधिक डिटेल में बोलूँगा तो ये पत्र लेखन हो जाएगा। सो पूरी दुनिया में नोट को कैसे व्यवहार करते हैं, कैसे सीखते हैं, इसका एक किताब है जो कि the Ashley book of knots A B O K है। इसका रचयिता है क्लिफोर्ड वारेन आसले 1944 में। वे कोई हजार नोट डायग्राम के साथ बताए हैं। खुद के नाम पर दो नोट हैं जो कि आसले बैंड और आसले स्टॉपर not.
आप नोट के बारे में डिटेल्स जानने के लिए किताब खरीद सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फिलहाल मैं तो उनके किताब के हिसाब से ही वीडियो प्रोवाइड करूंगा।
बाइट, ये एक लूप है जैसे किसी प्रकार की नोट या हिच बनाने के स्टार्टिंग पॉइंट माना जाता है, बल्कि ये एक नोट नहीं है। एक रोप का दो पार्ट होता है, रनिंग पार्ट या वर्किंग पार्ट, दूसरा स्टार्टिंग पार्ट। रनिंग पार्ट का यूज करके हम नोट या हिच बनाते हैं, जो कि स्टार्टिंग पार्ट हमेशा रनिंग पार्ट को मदद करता है। आइए थंब नॉट या ओवरहैंड नॉट, ये सभी प्रकार रस्सी के टॉप में और एंड में बांधा जाते हैं क्योंकि रस्सी के जो जिगजैग है खुल ना जाए। इसे और भी चर्चा करेंगे, इसलिए इस नोट को याद रखें अच्छे से। figure of eight, इसके नाम से ही आप पता लगा चुके होंगे कि एट फिगर हिसाब से ही इसका नाम figure of eight है। figure of eight को हम शिप या वेट लिफ्टिंग मशीन में यूज कर सकते हैं ताकि भारी भरकम वजन झेल सके। हाँ दोस्तों, भारी भरकम वजन झेलने वाला नॉट figure of eight ही है। इसका और नाम भी है जैसे Savoy knot, double stopper knot, Flemish knot. इसका कार्य दक्षता देखें तो 80% है, जो कि बेहतर है। वीडियो को अच्छे से देखें और इसका सही तरीका समझें एवं अपने व्यवहारिक जीवन में इस्तेमाल करें। वो लूप वाला जो इसको थोड़ा सा ढीला कीजिए।
वीडियो में जैसे दिखाते हैं उसी हिसाब से रनिंग पार्ट को स्टैंडिंग पार्ट के पीछे से गुजर करके उसके लूप के अंदर एंटर कराते हैं, जैसे कि वो वाला। clove hitch, clove hitch को हम समझने के लिए इसका मैनुअल पर ध्यान देना ज़रूरी है। जैसे clove hitch को दो वस्तु के मिलने के स्थान पर मजबूत फंदा से पकड़ रखने के लिए clove hitch को यूज किया जाता है। इसलिए इमरजेंसी सर्विस फायर ब्रिगेड में clove hitch को सक्शन होस और मेटल स्ट्रेनर के बीचों बीच यूज किया जाता है। इसी को समझने के लिए एक बाइट बनाइए, बगल में और एक बाइट बनाइए, यानी कि दो बाइट। इसके बाद पहले बाइट के पीछे से दूसरी बाइट को डाल दें, वो बन के तैयार हो गया हमारे ग्लोव हिच, सख्त ग्लोव हिच, जैसे कि इसी हिसाब से। आसले ने हाफ इंच नोट को एक छोर के एक छोर से बंधा हुआ बताए हैं। एक रस्सी को एक वस्तु के चारों ओर से गुजरा जाता है और एक अकल अड़चन के साथ अपने स्वयं के खड़े हिस्से के लिए सुरक्षित किया जाता है। इसे इमरजेंसी सर्विस फायर ब्रिगेड में दो सक्शन की जॉइंट क्षेत्रों में यूज किया जाता है, जो कि सक्शन को सुरक्षा प्रदान करता है। जैसा कि नाम से पता लगता है, round turn and two half hitch दो महत्वपूर्ण भाग से बना है। प्रारंभिक राउंड टर्न वास्तव में पूंछ के दो पास आपको गांठ को पूरा करते समय प्रारंभिक तनाव लेना चाहिए। एक अतिरिक्त मोड़ या तो कि दो अतिरिक्त मोड़ शुरू में जोड़े जाने चाहिए यदि आप भारी भार संभाल रहे हैं तो। इसी के कारण इमरजेंसी सर्विस फायर ब्रिगेड में round turn two half hitch को पंप से सक्शन होस को सक्शन स्टैंड पर बांधा जाता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, संबलपुर गोविंद यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो देखते हैं reef knot के बारे में। reef knot दूसरा नाम square knot है, बहुत ही सामान्य और प्रसिद्ध है। इसके बांध की क्षमता देखें तो यह 45% होते हैं। reef knot को समान दो रस्सी से जोड़ना सही तरीका होता है, जैसे कि हम इस वीडियो में देख रहे हैं। reef knot को यूज करते समय एक ज़रूरी बात पर ध्यान देना चाहिए। इसका सख्त गांठे की क्षमता 45% है। इसी के कारण इस गांठ के ढीले होने के खतरा है। इस परिस्थिति में यह स्थिरता खो देगा और यह तब होता है जब गांठ का सिर्फ एक छोटा और खींचा जा रहा हो। इसलिए यूज करते समय एक की जगह दो या तीन reef knot यूज करें।
reef knot इस तरह भी बनता है। दो समान रस्सी लाइए, एक से बाइट कीजिए, दूसरे वाला रनिंग पार्ट को उसके अंदर से गुजरा करके वीडियो के जैसे डालें और ये बन के तैयार हो गया हमारे reef knot. देखो अच्छे तरीके से। सिंगल Sheet Bend, यह Sheet Bend और वेवर्स नॉट से जाना जाता है। यह दो प्रकार के होते हैं, सिंगल Sheet Bend और double sheet bend. Sheet bend की सख्त गांठ की क्षमता देखें तो 50% है। इसको समझने के लिए हम अपने उंगलियों को सहारा लें। मोटे वाला रस्सी को बाइट करके पतले वाला रनिंग पार्ट को लूप के अंदर गुजरा करके उंगली और लूप के चारों ओर के बाद उंगली और लूप के बीचों बीच डालें और खींचें, वो तैयार हो गया हमारे सिंगल Sheet Bend. इसका उपयोग एक अलग मोटाई के दो रस्सियों को जोड़ने के लिए किया जाता है। Double sheet bend उसी हिसाब से मोटी वाली रस्सी को बाइट करके पतले वाला रस्सी का रनिंग पार्ट को लूप के अंदर गुजरा करें और उंगली और लूप के चारों ओर दो राउंड के बाद उंगली और लूप के बीचों बीच डालें और खींचें। इम्पोर्टेंट बात यह है कि इस गांठ का उपयोग ध्वज को रस्सी से जोड़ने के लिए भी किया जाता है।
ब्लैक वाली हिच ये हुक सेक्शन का पार्ट है। ये फांस वेट लिफ्टिंग के समय काम आता है। इसको हम समझने के लिए अपने उंगलियों की सहारा लें। वीडियो में जैसे दिखाए गए हैं उस हिसाब से रस्सी को हुक के बैक साइड में लपेटने के बाद वर्किंग पॉइंट को स्टार्टिंग पॉइंट के नीचे डालें। Midshipman hitch, midshipman hitch black wall hitch से काफ़ी ज़्यादा सख्त होता है। पिक्चर में जैसे दिखाए गए हैं उसी हिसाब से ये सख्त बन जाएगा। वाटरमैन हिच नाव को या शिप को किनारे में बांधने के काम में आते हैं। यह ताना देने के लिए या अधिक आमतौर पर एंकर चेन जॉइंट करने के लिए बेस्ट गांठ माना जाता है। समझने के लिए इसे हम चार के ऊपर चार नॉट भी कहते हैं। दोस्तों, हमारे वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
फिशरमैन बैंड या एंकर बैंड, ये वाटरमैन हिच से काफ़ी ज़्यादा सख्त होता है। वस्तु के चारों ओर दो मोड़ करना, स्थायी छोर के नीचे पूंछों को पास करें और मूल स्केल के नीचे और खड़े लाइन के चारों ओर से एक आधा अड़चन लूप करें। दूसरी छमाही की अड़चन को पूरा करने के लिए स्थायी और एक लूप करके खींचें। ये तैयार हो गया फिशरमैन बैंड। इसे ध्यान से देखें और सीखें, जो कि बोट चलाते समय जरूरी गांठें में गिने जाते हैं। टिम्बर हिच, जो कि वेट लिफ्टिंग सेक्शन में गिने जाते हैं, उबड़ खाबड़ भारी वस्तुओं को उठाने के लिए यूज किया जाता है। गांठ को पूरा बनाने के लिए रस्सी को पूरी तरह से वस्तु के चारों ओर से गुजारें, फिर गठित लूप के माध्यम से काम करने वाले हिस्से के आसपास तीन या अधिक मोड़ बनाइए और खींचें। केट्सपो इमरजेंसी सर्विस फायर ब्रिगेड में कोयल होस को एक जगह से दूसरी जगह को उठाने और लाने के काम आता है। ये नोट दो टिम्बर हिच और उसके ऊपर एक square knot से गठित होता है, जिसे हम केट्सपो कहते हैं। Chair knot, इसे हम हैंडकॉक नॉट या फायरमैन्स Chair Knot और हबल नॉट से जाने जाते हैं। Chair knot को खोज और बचाव कार्यों में पीड़ित को नुकसान के निहित खतरे के कारण इस गांठ के जरिए ऊपर से नीचे की ओर लाया जाता है। हालांकि विचार करने की बात यह है, क्या फंसी हुई व्यक्ति को बचाने का कोई अन्य तरीका नहीं है, उदाहरण स्वरूप के लिए एक दरार में या ग्रिड के नीचे एक छेद में रुके हुए पीड़ित। Chair knot की सावधानियां। अंगों पर कर्षण लागू करने के लिए Chair knot का उपयोग करना संभवतः दर्दनाक है और इसका उपयोग केवल तब किया जाना चाहिए जब वैकल्पिक उठाने के तरीकों को नियोजित नहीं किया जा सकता। हमारे मकसद ये है कि आप सटीक फॉर्मूला से Chair knot को सीखें और यूज करें। बोलाइन ऑन the bite, रस्सी को डबल बनाकर शुरू करें। छोटी छोर के रूप में एक खाड़ी के साथ एक धनुषाकार बनाने शुरू करें। छेद के माध्यम से रस्सी का नेतृत्व करने के बाद पूरे गांठ के ऊपर से खाड़ी को ले जाएं और कस लें। आपके द्वारा बनाई गई गांठ में दो मजबूत आंखें हैं। रेस्क्यू के समय इस गांठ के द्वारा नीचे से पीड़ित को ऊपर की तरफ लाया जाता है और इसका उपयोग समुद्र एवं पहाड़ बचाव अभियान में भी किया जाता है। गांठ को पर्वतारोहण के लिए भी उचित रूप से सुरक्षित है। नेक्स्ट, रनिंग बोलाइन। इसको एक लूप बनाकर शुरू करें। लूप बनाने के बाद इस लंबे छोर के चारों ओर एक बोलाइन करें। खड़े छोर के नीचे और लूप के माध्यम से रस्सी पास करें। यह एक नोजल जैसा दिखता है। चारों ओर रस्सी फेंककर और लूप को कसकर वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए उपयोगी हो सकता है। रनिंग बोलाइन से जानवरों को रेस्क्यू करने के लिए भी किया जाता है। इसका प्रयोग पेड़ के शाखा से रस्सी बांधने के लिए किया जाता है। इस गांठ का लाभ यह है कि यह गैर ठेला है और आसानी से पूर्ववत किया जा सकता है। रनिंग बोलाइन सीखने के लिए एक लूप बनाइए, बगल में एक बाइट बनाइए और रनिंग पार्ट को लंबे छोर के पिछले हिस्से से होकर बाइट के अंदर से ही ऊपर की तरफ लाएं। उस हिसाब से पहले वाले लूप के पिछले हिस्से के माध्यम से सामने की तरफ लाने के बाद बाइट के अंदर डालें और लूप को टाइट करें। ये बन के तैयार हो गया running bowline. Next, draw hitch या हाईवेमैन्स हिच। इसका और नाम है जैसे कि bank robber knot. Draw hitch को बैंक रॉबर नॉट क्यों कहते हैं, आप नॉट सीखने के बाद अपने आप समझ जाओगे। इसे यूज करते समय हमेशा लेफ्ट साइड रस्सी को जरूरत के समय पर व्यवहार करें। काम खत्म होने पर राइट साइड रोप को खींचें ताकि रेस्क्यूअर के साथ साथ रोप को भी बचाव कर सकें। इसको हम और डिटेल में समझने के लिए।
वीडियो को अच्छी तरह से देखें और कोई भी यूट्यूब चैनल ऐसे आपको नहीं दिखा पाएंगे। वीडियो के जैसे एक पोल पर लूप बनाइए। लूप के अंदर से ही लेफ्ट रस्सी को खींचें और एक लूप बना करके टाइट कीजिए। फिर से वही लूप के माध्यम से राइट रस्सी को लूप के शेप में खींचे। ये बन के तैयार हो गया ड्रॉ हिच यानी कि बैक रबर नॉट। काम करते समय ड्रॉ हिच के साथ साथ एक reef knot का इस्तेमाल करें ताकि ड्रॉ हिच और सख्त और और मजबूत हो जाएगा। स्लीपर हिच ये एक परिचित हेल्पिंग Rescue Knot में जाने जाते हैं। व्यवहारिक जीवन में ये एक बेहतरीन नॉट है। अगले वीडियो में इस नॉट के माध्यम से आसानी से रोप लैडर तैयार करेंगे। बोलाइन एक प्राचीन और सरल गांठ से जाने जाते हैं। इसकी गांठ की क्षमता देखें तो 64% है। ये हर नॉट की किंग माने जाते हैं, जिसका उपयोग रस्सी के अंत में एक निश्चित लूप बनाने के लिए किया जाता है। इसे बांधना और खोलना दोनों आसान होते हैं। सबसे विशेष रूप से एक भार के अधीन होने के बाद इसे खोलना आसान है। लोगों को बचाने के लिए बोल लाइन को एक बचाव गांठ के रूप में अच्छी तरह से जाने जाते हैं। इसे बचाव के लिए एक व्यक्ति के रस्सी पर एक हाथ से पकड़ सकता है और दूसरे की गांठ बांधने के लिए उपयोग कर सकता है, क्योंकि इसे एक हाथ से नोट करना आसान है। रस्सी की रनिंग पार्ट को दो उंगलियों के बीचों बीच रखकर स्टैंडिंग पार्ट रस्सी के ऊपर एक बाइट तैयार करें। स्टैंडिंग पार्ट का पिछले हिस्से से होकर के फिर से उंगलियों के बीचों बीच रखें और खींचें। ये बन के तैयार हो गया हमारे बो लाइन। ये एक बांधकारी गांठ है जो तनाव के तहत बांधी रहती हैं, लेकिन तनाव मुक्त हो जाने पर अप्रभावित हो जाती हैं। शिपशैंक नॉट का दूसरा नाम कामिकाज नॉट है। यदि रस्सी ज़्यादा लंबी हो या रस्सी कहीं टूटी फूटी होने का शौक हो, उसी समय सिंग सैंग नॉट को यूज करते हैं। इसी गांठ के लिए पतली या फिसलने वाली रस्सी अनुपयुक्त होती है, क्योंकि यह आसानी से फिसल सकती है और जब तक सख्त जरूरत न हो गांठ का प्रदर्शन नहीं किया जाना चाहिए। कैरिक बैंड।
इसकी गांठ की क्षमता देखें तो 50 परसेंट है। इसको समझने के लिए लेफ्ट के ऊपर राइट और राइट के ऊपर लेफ्ट वाली रस्सी को रखें। इसका उपयोग नाविकों और पर्वतारोही के द्वारा किया जाता है। इसे वेट लिफ्टिंग के समय पुली में यूज किया जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हमारी अपडेट की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलते हैं अगले वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।